हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल डियर Agriculture में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे मौसम के परिरक्षण परीक्षण यंत्र और उनके प्रयोग के बारे में। मतलब मौसम को जांचने के कौन-कौन से यंत्र है और उनका क्या-क्या प्रयोग होता है, उसकी हम चर्चा आज के वीडियो में करने वाले हैं। आज का वीडियो राजस्थान की तमाम भर्तियों और सेंट्रल लेवल पे जो भी Agriculture की वैकेंसी आती है उनमें ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि इस टॉपिक से एक या दो प्रश्न अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे रेन गेज, टेंसियोमीटर इत्यादि उपकरणों के बारे में देके पूछा जाता है कि ये किस काम में आता है, विंड विंड वेन है, एनीमोमीटर है, इन सब की चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो सबसे पहले आता है रेन गेज। रेन गेज का जो आकार होता है वो भी आजकल एग्जाम में पूछा जाता है। एक सौ सत्ताईस एम एम इंटू तीस सेंटीमीटर का ये आकार होता है लंबाई चौड़ाई का, और ये रेन गेज वर्षा मापक यंत्र होता है। फिर आता है दो नंबर पे quantum sensor. Quantum sensor photo active radiation यानी प्रकाश संश्लेषण के प्रति सक्रिय विकिरण को मापने में काम आता है। फिर आता है विंड वेन। विंड वेन को हवा की दिशा मापने में काम, काम लेते हैं। आप इसे ऐसे याद रख सकते हो कि विंड वेन, वेन अलग-अलग दिशाओं में जा रही है, यानी कि हवा की दिशा मापने में काम आता है। फिर आता है एनीमोमीटर, हवा की गति मापने में काम आता है। फिर आता है मैक्सिमम थर्मामीटर, दिन का अधिकतम तापमान मापने पर काम आता है। एक चीज़ ध्यान रखना, रेन गेज यानी वर्षा को सुबह साढ़े आठ बजे मापा जाता है और दो पी एम पर मापा जाता है। और मैक्सिमम थर्मामीटर दिन का अधिकतम तापमान मापने में काम आता है, जो कि दिन के दो पी एम पर मापा जाता है। मिनिमम थर्मामीटर न्यूनतम तापमान मापने में काम आता है। अब दो चीज़ें, चार नंबर और पाँच नंबर पे, सॉरी पाँच नंबर और छः नंबर पे दिया हुआ है मैक्सिमम थर्मामीटर और मिनिमम थर्मामीटर। इनमें कोई दिक्कत नहीं है, याद आराम से रह जाएंगे। मैक्सिमम से अधिकतम मापते हैं और मिनिमम से न्यूनतम मापते हैं। पर दो चीज़ें इनमें ध्यान रखनी है कि मैक्सिमम थर्मामीटर में हमेशा पारा भरा होता है और मिनिमम थर्मामीटर में एल्कोहल भरा होता है। इस चीज़ को आप ऐसे ध्यान रख सकते हो कि मिनिमम थर्मामीटर, मिनिमम यानी लो, यानी एल्कोहल पीने से आदमी की कैटेगरी लो हो जाती है, तो मिनिमम थर्मामीटर यानी इसमें एल्कोहल भरा होता है। हेयर हाइग्रोमीटर कक्ष में, यानी कि कोई रूम है उसमें आपेक्षिक आर्द्रता नापनी है तो वो हेयर हाइग्रोमीटर के द्वारा मापी जाती है। शुष्क बल्ब थर्मामीटर से वायु का तापमान मापा जाता है। आर्द्र बल्ब थर्मामीटर से संतृप्त वायु का तापमान मापा जाता है। एंड्रॉयड बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब मापा जाता है। और इंफ्रारेड थर्मामीटर ग्यारह नंबर वाला इंपॉर्टेंट, अभी मैं लास्ट में आपको सभी बता दूंगा कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है, वो नंबर बता दूंगा, आप नोट कर लीजिएगा। इंफ्रारेड थर्मामीटर पादप सतह का तापमान मापा जाता है और एंड्रॉयड दस नंबर पे बोल रहा हूँ, एंड्रॉयड बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब मापा जाता है। बारह नंबर पे पायरेजियोमीटर, जो पायरेजियोमीटर है वो दीर्घ, दीर्घ तरंग विकिरण मापता है। सेंडिंग पायरेनोमीटर विसरित सौर विकिरण मापता है। चौदह नंबर पे नेड रेडिएटर शुद्ध सौर विकिरण मापता है। पायरेहेलियोमीटर जो पंद्रह नंबर पे है वो प्रत्यक्ष सौर विकिरण मापने में काम आता है। पायरेनोमीटर जो कि आवक सौर विकिरण की मात्रा की जांच करता है। फिर यदि हम बात करें हेलियोग्राफ की, तो सूर्य के चमकने की अवधि घंटों में बताता है। यदि ये वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक करना, शेयर करना हेलियोग्राफ सूर्य की चमकने की अवधि घंटों में बताता है। हाइग्रोमीटर वायुमंडलीय आर्द्रता को मापता है और 19 नंबर पे जो है साइक्रोमीटर वो आपेक्षिक आर्द्रता को मापता है। लास्ट में अभी वापस आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट में टिक करा दूँगा। साइक्रोमीटर 19 नंबर पे मैं जो बोल रहा हूँ साइक्रोमीटर वो आपेक्षिक आर्द्रता मापने में काम आता है। असमान साइक्रोमीटर फसल क्षेत्र में आपेक्षिक आर्द्रता मापने में काम आता है। साइक्रोमीटर फसल क्षेत्र में आपेक्षिक आर्द्रता और साइक्रोमीटर केवल पूछ ले तो वो तो होता है आपेक्षिक आर्द्रता और असमान साइक्रोमीटर पूछे तो फसल क्षेत्र में आपेक्षिक आर्द्रता मापने में ये काम आता है। फिर हम 21 नंबर पे बात करें तो वो इवोपोरीमीटर होता है और इवोपोरीमीटर इवापोरीमीटर जो होता है वो वाष्पीकरण की दर मापने में काम आता है और ये वाष्पीकरण की दर प्रतिदिन एम एम और प्रतिदिन में मापता है, ये ध्यान रखना। अब वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन क्या होता है वो भी हम चर्चा कर लेते हैं। वाष्पीकरण से मतलब मेरे मित्रों ये होता है कि मृदा की सतह या पृथ्वी की सतह, धरती की सतह से कितना पानी का ह्रास हो रहा है वो तो होता है वाष्पीकरण। और एक होता है वाष्पोत्सर्जन। वाष्पोत्सर्जन ये होता है कि पेड़ पौधों की पत्तियों से कितना पानी का ह्रास होता है। फिर आता है पोटोमीटर, वाष्पोत्सर्जन की मात्रा मापने में काम आता है पोटोमीटर। दो चीजें हो गई, वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन अलग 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 पूछे तो इवोपोरीमीटर वाष्पीकरण की दर, पोटोमीटर वाष्पोत्सर्जन की मात्रा। लाइसीमीटर हो जाएगा, ये दोनों को साथ नापने में काम आता है। लाइसीमीटर को अन्य किस नाम से जाना जाता है तो ईरोमीटर के नाम से भी जाना जाता है, आपको ध्यान रखना होगा। फिर आता है चौबीस नंबर पर पीजोमीटर, जो पानी की सतह से गहराई मापन हेतु काम आता है। पीजोमीटर पानी की सतह से गहराई मापन हेतु काम आता है। फिर आता है पिक्नोमीटर, जो कि मृदा का आपेक्षिक घनत्व, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पिक्नोमीटर, पिक्नोमीटर मृदा का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने, यानी कि मृदा का घनत्व ज्ञात करने में पिक्नोमीटर काम आता है। फिर आता है मैनोमीटर, मैनोमीटर है आपका 26 नंबर पे, जो जड़ ताप ज्ञात करने हेतु काम आता है। फिर आता है आपका प्लेनोमीटर, प्लेनोमीटर जड़ दाब, मैनोमीटर मैंने बताया ये इंपॉर्टेंट है 26 नंबर पे, जड़ दाब ज्ञात करने हेतु। फिर प्लेनोमीटर पत्तियों का क्षेत्रफल ज्ञात करने हेतु प्लेनोमीटर काम आता है। फिर आता है अट्ठाईस नंबर पे पोरोमीटर, जो रंध्र व्यवहार ज्ञात करने हेतु काम आता है। पोरोमीटर रंध्र व्यवहार ज्ञात करने हेतु काम आता है। टेंसियोमीटर मृदा नमी व मृदा जल तनाव, देखो टेंसियोमीटर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। टेंसियोमीटर मृदा नमी व मृदा जल तनाव ज्ञात करने हेतु काम आता है। एक आता है कैम्बल स्टोक्स, जो तीस नंबर पे मैं बोल रहा हूँ, कैम्बल स्टोक्स धूप की अवधि घंटों में ज्ञात करने हेतु काम आता है कैम्बल स्टोक्स। इकतीस नंबर पे हाइड्रोमीटर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी द्रव्य पदार्थों का अपेक्षित घनत्व ज्ञात करने का यंत्र होता है हाइड्रोमीटर। एक आता है ऑक्सीनोमीटर, जिसे पौधों की वृद्धि मापने में, अब इसको ऑक्सीनोमीटर ना पूछ के एग्जाम में नया नाम आता है क्रिस्कोग्राफ। क्रिस्कोग्राफ जो होता है पौधों की वृद्धि मापने का यंत्र होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डोरसीमीटर या डोरसोमीटर भी इसे कहते हैं, ओस मापक यंत्र डोरसीमीटर या डोरसोमीटर होता है। और चौंतीस नंबर पे है मृदा ताप मापी, जिसे मृदा का तापमान मापा जाता है और इसके अंदर पारा भरा होता है। मैक्सिमम थर्मामीटर मिनिमम थर्मामीटर में मैंने याद करने का तरीका बता दिया। मिनिमम थर्मामीटर आदमी की कैटेगरी लो किससे होती है, अल्कोहल से होती है, तो मिनिमम थर्मामीटर में अल्कोहल भरा होता है, मैक्सिमम थर्मामीटर में पारा भरा होता है। वैसे आप याद रख सकते हो।
पैंतीस नंबर पे जो मैं बता रहा हूँ वो है हाइग्रोमीटर या साइक्रोमीटर, आर्द्रता मापने का यंत्र होता है। अब मेरे मित्रों आपको जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो बता रहा हूँ। एक नंबर पे रेन गेज थोड़ा ध्यान रख लेना, तीन नंबर पे विंडवेन ध्यान रख लेना, चार नंबर पे एनीमोमीटर ध्यान रख लेना। और विंड वेन आप जब एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का एग्जाम दोगे तो हिंदी में तो आपको वायु दिक सूचक मिलेगा, पर इंग्लिश वाला देखोगे तो वहाँ विंड वेन आपको आराम से मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। दस नंबर पे एंड्रॉयड बैरोमीटर, ग्यारह नंबर पे इंफ्रारेड थर्मामीटर आप थोड़ा ध्यान रख लेना, और उसके बाद में पंद्रह नंबर पे पायरे हेलियोमीटर आप ध्यान रख लेना, उसके बाद उन्नीस नंबर पे साइक्रो नहीं सॉरी अठारह नंबर पे हाइग्रोमीटर ध्यान रख लेना, इक्कीस नंबर पर इवापोरीमीटर ध्यान रख लेना, और बाईस नंबर पर पोटोमीटर। ये तीन तो ध्यान ही रखना है, इक्कीस बाईस तेईस। तो इवापोरीमीटर आते ही आपको क्या करना है, वाष्पीकरण। इवेपोरीमीटर आते ही क्या करना है, वाष्पीकरण करना है। पोटोमीटर आते ही क्या करना है, वाष्पोत्सर्जन की मापना, वाष्पोत्सर्जन की मात्रा। और लाइसीमीटर आते ही क्या करना है, दोनों को ही मापना है, वाष्पीकरण को भी मापना है, वाष्पोत्सर्जन को भी साथ मापना। तीन तो मेरे साथ ही याद कर लो, इवेपोरीमीटर और ये आपका पोटोमीटर और ये आपका लाइसीमीटर या ईरोमीटर। लाइसीमीटर को ईरोमीटर भी कहते हैं, थोड़ा ध्यान रख लेना। ये तीन तो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में पच्चीस नंबर पर पिक्नोमीटर आता है और फिर सत्ताईस नंबर पर आप ध्यान रख लेना प्लेनोमीटर, अट्ठाईस नंबर पे ध्यान रख लेना। उनतीस नंबर वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने पहले भी बोला टेंसियोमीटर, जो कि मर्दा नमी व मर्दा जल तनाव ज्ञात करने में काम आता है। इकतीस नंबर वाला आप ध्यान रख लेना, क्या है इकतीस नंबर पर हाइड्रोमीटर है, वो भी आप ध्यान रख लेना। पैंतीस नंबर वाला हाइग्रोमीटर ध्यान रख लेना, क्योंकि आर्द्रता मापने में हाइड्रो और हाइड्रोमीटर और हाइग्रोमीटर में भी थोड़ा बहुत अंतर होता है, वो ध्यान रख लेना। आजकल ये भी एग्जाम पूछा जाता है डोरसोमीटर या डोरसीमीटर, वो भी आप ध्यान रखना। वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, thank you so much.